Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 76 for class tenth, subject science है। और ये worksheet आपके लिए ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है उसमें हम हमारा जो चैप्टर है आवर एनवायरनमेंट, उसी को कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए बच्चों क्या दिया गया है आज की worksheet में। सबसे पहले हम पढ़ेंगे फूड चेन क्या होता है। तो फूड चेन का मतलब क्या है, हू ईट्स हुम, यानी कौन किसको खाएगा, ठीक है। और ये जो सीरीज़ है कौन किसको खाएगा उसी को हम फूड चेन कहते हैं। Food chain is a series of organism in which one organism eats another as food, ठीक है। तो ये एक सीरीज़ है ऑर्गेनिज्म की जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाता है। So the flow of nutrition and energy from one organism to another through food is called a food chain. तो जो ये फ्लो है न्यूट्रिशन का और एनर्जी का एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे जो है ऑर्गेनिज्म में, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम फूड चेन कहते हैं। अब देखिए कोई भी ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाएगा तो उसको एनर्जी तो मिलेगी ही, और ये एनर्जी फ्लो ही क्या है, ये एनर्जी फ्लो ही जो है फूड चेन होता है। So food chain start with producer. Food chain हमेशा प्रोड्यूसर से स्टार्ट होती है and flow of energy is in and food chain is unidirectional. Flow of energy जो है वो हमेशा कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी एक बार जिस ऑर्गेनिज्म ने दूसरे को खा लिया उसकी एनर्जी को वो वापस उसे नहीं दे सकता, इसीलिए हम कहते हैं कि ये यूनिडायरेक्शनल है। For example grass, deer, tiger. अब देखिए जो डियर है उसने ग्रास को खाया, टाइगर ने डियर को खाया, तो क्या अब टाइगर ने जब डियर को, डियर जो है खा चुका है टाइगर, तो क्या वो वापस जो है वो एनर्जी वापस सिस्टम में ला सकता है? तो नहीं हो सकता ऐसा, इसीलिए हमेशा फूड चेन यूनिडायरेक्शनल होती है। इसी तरह देखिए प्लांट, प्लांट को कौन खा रहा है, ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को कौन खा रहा है, फ्रोग, एंड फ्रोग को खा रहा है ईगल, ठीक है। थर्ड देखिए वाटर प्लांट्स हैं, वाटर प्लांट्स को किसने खाया, क्रैब ने खाया, उसके बाद फिश है एंड उसके बाद क्या है, उसके बाद क्रेन है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्या है, ये जो है फूड चेन है। नेक्स्ट देखिए आपको यहाँ पर डायग्राम में अलग-अलग फूड चेन जो है वो दिखाई गई है, किस तरह से कौन किसको खाता है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए फूड वेब क्या है। फूड वेब का मतलब क्या होता है कि जब जो अलग-अलग फूड चेन है वो एक दूसरे से इंटरकनेक्ट हो जाती हैं तो उनको हम फूड चेन कहते हैं। और एनवायरनमेंट में जो है फूड वेब एग्जिस्ट करता है, सिंगल फूड चेन एग्जिस्ट नहीं करती है। फूड वेब क्या है, यानी several interconnected food chain form है फूड वेब। अलग-अलग जो फूड चेन है जो इंटरकनेक्ट हो जाती हैं वो फूड वेब फॉर्म करती हैं। Single food chain does not occur naturally in in ecosystem, ठीक है।
तो आप देख सकते हो कि देखिए इस तरह से, जैसे अगर हम यहाँ पर एग्जांपल से समझें कि जो मान लीजिए ये स्नेक है, अब स्नेक को केवल एक अकेला जो है ये तो ज़रूरी नहीं है कि ईगल ही खा सकता है। स्नेक को यहाँ पर जो है क्या है, जो पिकॉक है वो भी खा सकता है। तो यानी जो फूड चेन है वो क्या है, एक दूसरे से सारी इंटरकनेक्टेड हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम फूड वेब कहते हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है ट्रॉपिक लेवल क्या होता है। ट्रॉपिक लेवल का मतलब क्या है, दैट द वेरियस स्टेप्स, ठीक है, in a food chain at which the transfer of food और energy takes place are called trophic level. Various steps हैं किसी भी फूड चेन के अंदर जिसमें फूड और एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है, उनको हम ट्रॉपिक लेवल कहते हैं। जैसे प्लांट है, प्लांट प्रोड्यूसर हो जाएगा तो ये क्या होगा, ये लेवल वन हो जाएगा, ठीक है। अब प्लांट्स को कौन खा रहा है, प्लांट्स को खा रहा है ग्रास होपर, तो ये लेवल टू हो जाएगा। उसके बाद ग्रास होपर को फ्रॉग खा रहा है तो ये लेवल थ्री हो जाएगा। फ्रॉग को ईगल खा रहा है तो ये लेवल फोर हो जाएगा। तो इस तरह से ये क्या है, these all are the trophic level. इन जो अलग अलग लेवल हैं इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम ट्रॉपिक लेवल कहेंगे। नाउ नेक्स्ट देखिए, the transfer is never hundred percent. जो ट्रांसफ़र होता है एनर्जी का वो हमेशा हंड्रेड परसेंट नहीं होता। Thus each successive trophic level receive lesser energy than previous resulting in a pyramid shape. तो देखिए जो लेवल है, जो ट्रॉपिक लेवल, हर एक लेवल पे केवल टेन परसेंट जो एनर्जी है वो मिलती है। यानी इसको हम इस तरह से एक पिरामिड शेप में दिखा सकते हैं कि मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास जो सनलाइट की एनर्जी है उसको कौन ले रहे हैं, उसको प्रोड्यूसर ले रहे हैं। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो सनलाइट की एनर्जी है प्रोड्यूसर जो लेते हैं सनलाइट की एनर्जी का केवल वन परसेंट लेते हैं, ठीक है। तो वन परसेंट जब प्रोड्यूसर ने यहाँ से एनर्जी का लिया तो ये हमारे पास आया टेन थाउजेंड जूल। क्लियर? प्रोड्यूसर के पास अब कितनी एनर्जी है, टेन थाउजेंड जूल है। प्रोड्यूसर से कौन लेगा, प्राइमरी कंज्यूमर लेगा, कोई भी हो सकता है जो कि पेड़ पौधों को खाता है। अब टेन परसेंट के अकॉर्डिंग केवल टेन परसेंट ऊर्जा जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र होती है इस वाले ट्रॉपिक लेवल में। स्टार्टिंग में केवल वन परसेंट होती है, नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे टेन परसेंट होती है। तो यहाँ पे टेन थाउजेंड का टेन परसेंट निकालोगे तो थाउजेंड जूल आ जाएगा। अब प्राइमरी से सेकेंडरी पे केवल टेन परसेंट यानी हंड्रेड जूल और सेकेंडरी से टर्शरी पे उसका टेन परसेंट तो हो जाएगा टेन जूल। तो ये आइडियल पिरामिड है एनर्जी का। इस तरह से एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र होती है।
मैं आपको बताऊंगी एक न्यू ऐप के बारे में जो स्टूडेंट्स में काफ़ी जल्दी पॉपुलर होती जा रही है। चाहे कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ आए, बोर्ड्स हो या जी नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप।
अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three easy steps. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें, अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और फिलो आपको 60 सेकंड्स में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
So guys, it's just simple. Have any question, just ask Filo. You can get 10% off by referral code OKE001. इस ऐप का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। So just download Filo now.
So इसको हम क्या कहते हैं, this is known as 10% law. तो 10% लॉ क्या है? Only 10% of the energy entering a particular trophic level of organism is available for transfer to the next higher trophic level. तो केवल 10% एनर्जी जो है वो नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल के पे जाती है, ठीक है। दैट इज़ केवल 10% ट्रांसफ़र होती है और 90% जो एनर्जी है वो प्लांट्स जो है उसका यूज़ कर लेता है अपने फंक्शन करने में, जैसे अपने बॉडी की जो लाइफ प्रोसेसेस होते हैं लाइक रेस्पिरेशन है, एक्सक्रीशन है, वो सारे काम करने में यूज़ कर लेता है। बाकी जो है कुछ एनर्जी क्या हो जाती है, कुछ एनर्जी नॉर्मली एनवायरनमेंट में डिस्ट्रॉय हो जाती है। इसी तरह सनलाइट है, सनलाइट प्लांट्स ने कितनी ली, 100 जूल ली, इसका 10% 10 जूल डियर में जाएगा, इसका 10% लायन अगर इसको खाता है तो केवल 1 जूल एनर्जी का ट्रांसफ़र होगा लायन के अंदर, यानी हर एक ट्रॉपिक लेवल पे एनर्जी जो है वो कम ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे आपके। अब आपको यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं, 3 क्वेश्चंस दिए गए हैं जिनके आंसर हम वन बाय वन करेंगे। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, if, if, uh, uh, 20,000 joule energy is at producer level, ठीक है, 20,000 जूल एनर्जी है at producer level, what amount of energy will be transferred to secondary consumer level. तो आपको बताना है प्रोड्यूसर पे 20,000 है तो सेकेंडरी कंज्यूमर लेवल पे कितनी हो जाएगी। तो इसका आंसर जो है हम यहीं पे कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो देखिए 20,000 है किस पे, प्रोड्यूसर लेवल पे, तो आप यहाँ पे इस तरह से लिख देंगे कुछ 20,000 एनर्जी है जूल किस लेवल पे है बच्चों, ये है प्रोड्यूसर पे, ठीक है। उसके बाद अब आपको बताना है कि नेक्स्ट सेकेंडरी पे, तो इसका 10% कितना हो जाएगा। अगर आप 20,000 का 10% निकालते हो, दस बटे सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगी, कितना आ गया आपके पास, आएगा 2,000, ठीक है।
तो टू थाउजेंड हमारे पास यहाँ से आ जाता है। तो ये हो गया टू थाउजेंड जूल, टेन परसेंट, ठीक है। ये हो जाएगा आपका कौन से लेवल पे, ये हो जाएगा आपका प्राइमरी लेवल पे, तो ये हो जाएगा प्राइमरी लेवल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब इसका टेन परसेंट कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड जूल हो जाएगा, क्लियर। तो ये हो जाएगा हमारा सेकेंडरी लेवल, ये सेकेंडरी लेवल। तो ये बस आपको इसी, आपको सेकेंडरी लेवल ही पूछा गया है, तो सेकेंडरी लेवल हो जाएगा टू हंड्रेड जूल। तो ये जो है आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ से कर लोगे। सेकंड क्वेश्चन है draw food chain of pond and forest both. तो दोनों के लिए आपको फूड चेन ड्रॉ करनी है। तो आइए बच्चों इसका आंसर करते हैं। सो यहाँ से करेंगे, ये जो फूड चेन है ये आपकी पॉन्ड की रहेगी, ठीक है। ये किसकी रहेगी, ये पॉन्ड की हो जाएगी। That is water plant, water plant को खाएंगे क्रैब, क्रैब को फिश खाती है और फिश को खा लेगी क्रेन, ठीक है, या लार्ज फिश लिख सकते हो। उसके बाद ये फॉरेस्ट की रहेगी ग्रास, ग्रास को डियर ने खाया, डियर ने डियर को टाइगर ने खाया। तो ये आपकी फॉरेस्ट की जो है फूड चेन हो जाएगी। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है define trophic level, draw any food chain with four trophic level. तो आपको ट्रॉपिक लेवल को डिफाइन करना है। So the various steps in a food chain at which the transfer of food और energy takes place are called trophic level. तो वेरियस स्टेप्स जो फूड चेन में है जिसमें एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है, फूड का ट्रांसफ़र होता है, उन स्टेप्स को हम ट्रॉपिक लेवल कहेंगे। अब आपसे फोर ट्रॉपिक लेवल पूछा गया है तो फर्स्ट पे प्रोड्यूसर हो जाएंगे, then first trophic level, then second, then third, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये क्या हो गए आपके चार स्टेप्स हो जाते हैं। तो ये तो हो गया आपका प्लांट जो है आपके क्या हो जाएंगे, प्लांट आपके प्रोड्यूसर, तो इसको हम फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल कहेंगे। ये आपका सेकंड, ये आपका थर्ड और ये फोर्थ, ठीक है। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की बच्चों worksheet साइंस की। आई होप सभी को क्लियर है। डाउट हो तो पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.